हेलो वीवर्स, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल Medico Help में, जहां आप पाते हैं मेडिकल तथा मेडिसिन से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी। आज हम बात करेंगे flutivate Cream के बारे में, जो कि मैन्युफैक्चर की जाती है जीएसके फार्मास्यूटिकल लिमिटेड द्वारा। आगे वीडियो में हम जानेंगे flutivate Cream के यूजेस को व कैसे ये क्रीम अपना इफ़ेक्ट दिखाती है व इसको लगाने के बाद कौन-कौन से side effects देखे जा सकते हैं व और भी अदर इम्पोर्टेंट जानकारी। तो आप बने रहिए वीडियो में एंड तक पूरी जानकारी के लिए। और अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो मेडिकल तथा मेडिसिन से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो शुरू करते हैं। flutivate Cream में साल्ट कंपोजिशन के तौर पर फ्लूटिकासोन प्रोपियोनेट होता है, जो कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्लास की मेडिसिन है। flutivate Cream 0.05% की स्ट्रेंथ में आती है। flutivate Cream का यूज़ टॉपिकल यानी स्किन पर किया जाता है। तो क्योंकि स्किन बॉडी का एक सेंसिटिव पार्ट है, तो flutivate Cream का यूज़ करने से पहले डॉक्टर की परमिशन लेना ज़रूरी हो जाता है। इसके अलावा flutivate Cream other brand name जैसे जो फ्लूट Cream, ल्यूडिडर्म Cream, फ्लूटी Cream, फ्लूटीबर Cream जैसे ब्रांड नेम से भी आती है, जिसमें flutivate Cream के सिमिलर ही फ्लूटिकासोन साल्ट कंपोजिशन के तौर पर पाया जाता है। अब जानते हैं flutivate Cream के यूजेस को। तो flutivate Cream का यूज़ इन्फ्लामेटरी स्किन कंडीशन यानी स्किन पर होने वाली सूजन, जो कि कंडीशन जैसे डर्माइटिस जिसमें स्किन ड्राई, ईची, रेड हो जाती है। वहीं एक्जिमा जिसमें स्किन पर इरिटेशन, रेडनेस देखने को मिलती है। इसके अलावा सोराइसिस जिसमें स्केली स्किन हो जाती है, या अन्य कंडीशन जैसे डिस्कोइड लूपस एरिथ्रोमेटोसिस, इस कंडीशन में चेहरे की स्किन पर स्वेलिंग और स्कैरिंग देखी जा सकती है। वहीं लाइकेन प्लेनस स्किन पर पर्पल कलर के बॉम्ब्स इस दौरान देखे जा सकते हैं। तो इस सभी टाइप की स्किन कंडीशन पर रेडनेस, ईचिंग, स्वेलिंग व इन्फ्लेमेशन देखी जा सकती है। तो इन कंडीशन को ट्रीट करने के लिए flutivate Cream को यूज़ किया जा सकता है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड के तौर पर कभी-कभी flutivate Cream के साथ अदर मेडिसिन का यूज़ भी इन कंडीशनों को ट्रीट करने के लिए किया जा सकता है। flutivate Cream में मौजूद फ्लूटिकासोन प्रोपियोनेट एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है। यह स्किन पर होने वाली रेडनेस, स्वेलिंग एंड ईचिंग को इनहिबिट करता है, उन केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक करके जो इन्फ्लामेशन यानी सूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। flutivate Cream को लगाने के बाद स्टार्टिंग डेज में itching, burning sensation, skin rash जैसे कॉमन side effect देखे जा सकते हैं। flutivate Cream को दिन में एक से दो बार लगाने की सलाह दी जा सकती है। वहीं किसी भी पर्सन को स्किन से रिलेटेड यदि कोई अदर प्रॉब्लम हो तो जरूर डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करें। flutivate Cream का यूज़ डॉक्टर द्वारा बताए गए टाइम पीरियड तक ज़रूर किया जाना चाहिए ताकि इसका इफेक्ट देखा जा सके। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी flutivate Cream के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर करें। और अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो मेडिकल तथा मेडिसिन से रिलेटेड ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।